दोस्तों, हम में से हर एक इंसान ये सोचता है कि हमें हमारी लाइफ के अंदर हमें success कब और कैसे मिलेगी। तो आज एक स्टोरी के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि हमेशा success किन लोगों के हिस्से में आती है। एक स्टोरी के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा। एक राज्य के अंदर एक राजा को अपने राज्य में एक मंत्री की, मंत्री का चयन करना होता है। एक मंत्री की जरूरत होती है, कुशल और योग्य मंत्री की जरूरत होती है। तो राजा के सामने लेकिन दुविधा की बात यह थी कि राजा के सामने तीन ऑप्शन होते हैं, तीन उम्मीदवार होते हैं उस मंत्री को पद को नियुक्त करने के लिए। राजा को समझ नहीं आ रहा होता कि क्या करे, लेकिन राजा के माइंड में अचानक एक युक्ति आती है और वो तीनों को अपने सैनिकों द्वारा एक एक टोकरी देता है और उन्हें कहा जाता है कि पड़ोस में एक बगीचा है, उस बगीचे से जाकर आप सारे, उस बगीचे से आप फल लो, फल लेके आइए। उनको तीनों ने के माइंड में एक चीज आई कि शायद राजा उस व्यक्ति को नियुक्त करने वाले हैं जो पहले फल लेके आएगा, राइट। पहला व्यक्ति जाता है, तुरंत दौड़ा भाग भागा दौड़ते हुए जाता है और वो जल्दी जल्दी में क्या करता है, कुछ पत्ते नीचे रख लेता है और थोड़े से फल ऊपर रख लेता है। सारे पत्ते होते हैं और थोड़े से फल उसमें होते हैं। पहला व्यक्ति तुरंत निकल जाता है और दूसरा व्यक्ति भी यही माइंड में सोचता है कि यार शायद से राजा उस व्यक्ति को चुनने वाले हैं जो कि जल्दी फल लेकर जाएगा। तो वो भी जल्दी जल्दी में क्या करता है, और दूसरा व्यक्ति भी वैसी ही हरकत करता है। वो व्यक्ति भी यही कोशिश करता है कि वहाँ पर जो भी वो, जो भी फल होते हैं, नीचे गिरे हुए जो भी सड़े गले जैसे भी फल उनसे मिलते हैं, वो फल रखकर वो टोकरी में रखकर निकल लेता है। और जो तीसरा व्यक्ति होता है, बड़े ही शांति से और पूरा परीक्षण करके उन फल को वो पेड़ से तोड़कर स्वस्थ फल जिसको बोलते हैं, अच्छे फलों का चयन करके उस टोकरी को भरता है, ताकि अगर कोई व्यक्ति उन्हें खाए भी तो बाद में बीमार ना हो, उसका स्वास्थ्य, उसका स्वास्थ्य अच्छा रहे। उस व्यक्ति का जो खाएगा उस व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा रहे। That's why वो बड़े आराम से उन फलों का चयन करता है और सबसे आखिरी में वो तीसरा व्यक्ति पहुंचता है। अब तीनों को ये लगता है कि राजा परिणाम घोषित करने वाले हैं। इतने में ही राजा ये घोषणा करते हैं कि इन तीनों को एक एक कमरे में अलग-अलग बंद कर दिया जाए और तीनों को एक माह के लिए बंद किया जाए और इन तीनों को जो ये फल लाए हैं उन्हीं फल के द्वारा अपना महीना गुजारना होगा। जैसे ही एक महीना खत्म होता है दोस्तों, उसमें से पहले व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। उसकी मृत्यु होने का सबसे बड़ा कारण, सबसे बड़ा रीजन ये होता है कि वो जल्दी जल्दी में कुछ ही फल तोड़ कर लाता है, ईमानदारी के साथ काम नहीं करता है, कुछ ही फल तोड़ कर लाता है, जिससे कि पूरे माह उसके साथ उसके भूख के लिए वो फल काफ़ी नहीं होते हैं और वो भूख के मारे उसकी भूख के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। और जो दूसरा व्यक्ति होता है जो कि सड़े गले फल तोड़कर लाता है, लाया होता है, उसका स्वास्थ्य पूरी तरह से, बुरी तरह से बिगड़ जाता है, बुरी तरह से खराब हो जाता है। उस व्यक्ति की हालत बड़ी खराब हो जाती है, उसको पकड़ कर निकाला जाता है। और जो तीसरा व्यक्ति होता है, वह पूर्ण स्वस्थ उस कमरे से बाहर निकलता है। और राजा अंत में उसी इंसान का चयन करते हैं, उसी तीसरे व्यक्ति का मंत्री पद के लिए चयन करते हैं। The moral of the story दोस्तों, मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो भी इंसान, फर्स्ट व्यक्ति जिसने कि जल्दी जल्दी में अपने काम को जल्दी जल्दी अंजाम देने के चक्कर में बाद में मृत्यु को प्राप्त हुआ। हमें से हर एक इंसान, कई सारे लोग ऐसे होंगे जो कोई भी काम को बहुत जल्दी जल्दी करने की कोशिश करता है। मतलब वो दिखावा करने के लिए, दिखावे के लिए उस काम को करता है। हम से कई सारे लोग होंगे ऐसे जो कि दिखावे के लिए, जो बाहर से तो लगता है कि कंप्लीट है, लेकिन अंदर से कंप्लीट नहीं है है ना? दिखावा दिखावा करते हैं। तो दिखावे की सक्सेस लॉन्ग टाइम नहीं होती है। दूसरे व्यक्ति में भी यही किया होता है कि वो सड़े गले फल लेकर आता है, जिसके कारण खुद बीमार हो जाता है। अब वही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो पहले वाले व्यक्ति ने गलती करी थी, वही दूसरे वाले व्यक्ति ने भी गलती करी। जिंदा तो वो रहा, मेहनत तो करी, लेकिन उसने पूरी ईमानदारी और पूरी निष्ठा के साथ मेहनत नहीं करी, जिसका परिणाम ये निकला कि बाद में उसका ही शरीर खराब हुआ, राइट। और तीसरा जो व्यक्ति है, उस व्यक्ति से हमें ये शिक्षा मिलती है दोस्तों कि हम में से हर एक इंसान को अगर लाइफ के अंदर, जीवन के अंदर कामयाब होना है, तो वो महान व्यक्ति बनने के लिए करना कुछ नहीं है, हमें अपने काम को पूरी निष्ठा और पूरी लगन और पूरी ईमानदारी के साथ करने की ज़रूरत है, जिससे कि आगे चलकर हमें उस चीज़ का बहुत अच्छा परिणाम मिल सके, बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सके। कहते हैं ना, ईश्वर कभी भी किसी के साथ गलत नहीं करते हैं। हर एक इंसान के साथ वो भगवान है ना, बड़ा ही प्यारा है, बड़ा ही सुंदर है, है ना। वो हर एक इंसान के लिए, हर एक इंसान की मेहनत का रिजल्ट बल्क में देता है। जिस दिन उसके कर्मों की लिस्ट, जिस दिन उसके मेहनत बहुत बड़ी होती है, उस दिन भगवान उसको रिजल्ट भी बहुत बड़े लेवल पर देता है। मैं समझाने की कोशिश यही कर रहा हूँ कि आज से और अभी से हमें आज एक दृढ़ संकल्प करना है कि आज से और अभी से हमें एक नई शुरुआत, हमारे उस काम की एक शुरुआत का स्टार्टअप लेना है, शुरुआत करनी है। हम आज के दिन को हमारे बेहतर बनाना है और उस काम की शुरुआत आज से करनी है, आज से ही, अभी से, राइट। वो कहते हैं ना, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय हो जाएगी, बहुरी करेगा कब, राइट। तो आज से शुरुआत करिए और ज़बरदस्त तरीके से मेहनत करिए और अपना एक बहुत अच्छा नाम और एक अच्छा, एक अच्छी लाइफ जिए, ताकि आने वाले समय में एक एग्जाम्पल आपका भी दिया जाए।
Thank you so much मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।